हेलो फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक सूपर ट्रिक देखिए क्या है वो ट्रिक मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी हो कभी भी किसकी A साइन थीटा प्लस B कोस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू पूछता है और मिनिमम वैल्यू पूछता है तो क्या होगा ट्रिक देखिए मैक्सिमम वैल्यू होगी हमारे पास अंडरूट निकालना है साइन थीटा का जो कोफिशेंट है उसका स्क्वेर करेंगे plus cos theta का जो coefficient है उसका square करेंगे means a square plus b square का under root जो होगा वो maximum value होगी minimum value में कोई difference नहीं है बस इस value के साथ minus का sign आ जाएगा और similar रहेगी a square plus b square जैसे first question है आपका kbs में आया हुआ है और d plus b में भी आया हुआ question है ये क्या question देखो sin theta plus cos theta की maximum value क्या होगी और minimum value क्या होगी अगर आप notice करते हो यहां पर a की जगह पे भी one है और b की जगह पे भी one है तो maximum value क्या होगी a का square plus b का square a square plus b square मतलब one plus one is equal to me root two और minimum value क्या है जो maximum value है उसके साथ सिरफ minus का sign आएगा तो minus root two क्या होगी हमारे पास minimum value second question देखिए 3 sin theta plus 4 cos theta maximum value पूछता है तो क्या होगा root a square plus b square 3 का square 9 plus b का square 16 that is 5 maximum value क्या है 5 minimum value के लिए क्या करना है बस 5 के साथ minus का 5 करना है ऐसे ही maximum value पूछा है तो क्या होगा root a square plus b square 64 plus 36 that is 100, 100 का root कितना होगा 10 minimum value क्या हो जाएगी फिर minus का 10 है ना एक second में question solve I hope आपको समझ आ गया होगा फिर भी कोई क्योरी हो तो आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हैं हम फिर मिलेंगे एक super trick के साथ thank you था टीो क्योंटे जनृ क्योंटे